Hey everyone, welcome back to my channel. So आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है आप सब समझ ही चुके होंगे टाइटल और थंबनेल से। आज की वीडियो भी आप सबके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है, इंटरेस्टिंग रहने वाली है, क्योंकि आज मैं करने वाली हूँ एक Challengevideo. तो ये Challengevideo चलने वाला है वीक। तो ये कौन सा वीडियो होने वाला है, कैसा होने वाला है, आप सब तो जान ही चुके होंगे, बट मैं फिर भी बता दूँ। तो मैं करने वाली हूँ hair remover challenge 3 days. बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस वीडियो को बनाया था, इस Challengevideo को। तो उन्होंने 3 दिन यूज़ करके देखा था कि हेयर रिमूव होते हैं कि नहीं होते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी वीडियो बनाऊँ, मैं भी शूट करूँ। तो बहुत लोगों को अच्छा रिजल्ट भी मिला, बहुत लोगों को नहीं अच्छा रिजल्ट मिला। तो मैं भी आप सबसे शेयर करने वाली हूँ अपना ऑनेस्ट रिव्यू कि कैसा मेरे पे वर्क किया, ये हेयर रिमूव किया कि नहीं किया। तो इसे यूज़ करना था वीक में 3 बार, तो मैं इसे यूज़ करके दिखाऊंगी वीक में 3 बार। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आपको ज़रूर देखना चाहिए। और चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं, हम भी देखते हैं कि ये वर्क करता है कि नहीं करता हमारे फेस।
तो जल्दी से
देख लेते हैं हमें facepack बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। पैक बनाने के लिए हमें चाहिए 1 टेबलस्पून ग्राम फ्लावर बेसन।
facepack
तो मैंने 1 टेबलस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, आप भी अपने फेस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने 1 टेबलस्पून, 1.5 टेबलस्पून। और अब इसमें हम डालेंगे रॉ मिल्क, और अब हम डालेंगे इसमें टर्मरिक।
इसमें
और ये नॉर्मल टर्मरिक है, मैंने इसमें वाइल्ड टर्मरिक नहीं डाला है। उन्होंने बताया था कि नॉर्मल टर्मरिक चाहिए, तो मैं इसमें एकदम थोड़ी सी टर्मरिक डाल रही हूँ। उन्होंने कहा था चुटकी भर टर्मरिक, लेकिन एकदम चुटकी भर भी नहीं है और कम भी नहीं है। मैंने थोड़ी सी टर्मरिक डाली और मैं अब इसे मिक्स कर रही हूँ।
है
मुझे लगता है मैंने इसमें रॉ मिल्क ज़्यादा डाल दिया है, तो ये पेस्ट कुछ ज़्यादा ही पतला बन गया है। तो मुझे लगता है इसमें थोड़ा सा ग्राम फ्लावर और डालना पड़ेगा शायद। पहले मिक्स कर लूँ इसे अच्छे से, फिर देखती हूँ। तो मेरा पेस्ट ठीक बना है, मुझे और ग्राम फ्लावर नहीं मिलाना पड़ेगा। तो इसे अप्लाई करने से पहले हमें करना पड़ेगा फेस वॉश। तो मैं जल्दी से फेस वॉश कर लेती हूँ, फिर इसे अप्लाई। मैंने फेस वॉश कर लिया है, अब मैं अप्लाई करूँगी ये पैक।
तो करेंगे।
तो इसे अप्लाई आप पूरे फेस पे भी कर सकते हो या सिर्फ अपने अपर लिप्स में कर सकते हो। अगर आपको जहाँ ज़्यादा हेयर की प्रॉब्लम हो आप बस वहीं अप्लाई कर सकते हो, बट मैं पूरे फेस पे अप्लाई करके देख रही हूँ इसे। मेरे आईब्रोज़ में भी लग जा रही है ये पूरी की पूरी। तो मैं इसको कम से कम 1 मिनट तक ड्राई होने दूंगी, उसके बाद मैं मसाज करना स्टार्ट करूँगी।
थोड़ा सा करूँगी
ड्राई होना स्टार्ट हो गया है, तो अब हम इसे करेंगे मसाज, जिससे होंगे हमारे हेयर रिमूव। पता नहीं होंगे कि नहीं होंगे, बट उन्होंने जैसा बताया था हम वैसे ही करेंगे। तो एक चीज़ ज़रूर याद रखिए, आपकी स्किन है, आप इसे ज़ोर से रब ना करें, एकदम धीरे धीरे। एकदम ज़ोर ज़ोर से रब करेंगे तो शायद आपको पिंपल भी हो सकते हैं, दाने हो सकते हैं छोटे छोटे, इसलिए प्लीज़ ध्यान रखें कि आप एकदम धीरे धीरे इसको मसाज करें।
तो ये facepack हार्ड होते जा रहा है, बट ये ड्राई नहीं हो रहा है कि हेयर रिमूव हो, पता नहीं उन्होंने रिमूव करना बहुत मुश्किल है सच में, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है इसे निकालना, बहुत ज़्यादा पेनफुल हो सकता है।
कैसे
तो ये facepack लगभग उतर ही गया है। अब मैं फेस वॉश कर लेती हूँ और देखते हैं इसका क्या रिजल्ट।
मैंने आया है
फेस वॉश कर लिया है और मुझे तो कुछ भी रिजल्ट नहीं दिखे इसके, ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा कि हेयर रिमूव हुए हैं। एक्चुअली मेरी स्किन थोड़ी सी रेड हो गई थी तो ज़्यादा मतलब रब करने के कारण, क्योंकि रब करना पड़ेगा अगर हेयर रिमूव करना है तो। उस वीडियो में बताया गया था, जिन्होंने ये रेमेडी बताई है उन्होंने बताया था कि आपको थोड़ा मसाज करना पड़ेगा, रब मत कीजिएगा अपने फेस को, वो रेड भी हो सकता है।
ज़्यादा
तो मेरा ये Challengevideo बनाने का मकसद ही यही है कि आप सब समझ पाएँ कि ये आपको यूज़ करना चाहिए। डे 1 में तो मुझे कुछ भी रिज़ल्ट नहीं दिखा, इसका कुछ भी रिज़ल्ट नहीं दिखा।
कि नहीं करना
तो देखते हैं डे 2 में क्या होता है, क्या हमारे हेयर रिमूव सच में होते हैं। तो मुझे ये चैलेंज कंप्लीट करना है 3 डेज़ का। तो सेकेंड डे देखते हैं कि हेयर रिमूव हुए हैं कि नहीं हुए हैं। फर्स्ट डे तो कुछ भी रिजल्ट नहीं दिखा मुझे, तो देखते हैं सेकेंड डे, और सेकेंड डे यूज़ करके देखते हैं इसे। हे एवरीवन, सो आज डे 2 है facepack अप्लाई करने का। हेयर रिमूवर facepack मैंने फर्स्ट डे अप्लाई किया था, उसका कोई भी रिजल्ट नहीं दिखा था। तो आज डे 2 है, तो आज अप्लाई करके देखते हैं कि आज कोई रिजल्ट मिलता है कि नहीं मिलता है। तो जल्दी से अप्लाई कर लेते हैं facepack, और मैं अपना फेस क्लियर करके आती हूँ, मतलब फेस वॉश करके आती हूँ, उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी फेस। तो मैंने फेस वॉश कर लिया है और आज मैं facepack जो लगाऊंगी, हेयर रिमूवर facepack, वो मैं 2 मिनट के लिए उसे ड्राई होने दूँगी, क्योंकि रब करते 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 मेरी स्किन रेड हो गई थी कल, इसीलिए मैं आज ज़्यादा रब नहीं करूँगी, उसे ड्राई होने के बाद ही रब करूँगी। इसीलिए आज मैं 2 मिनट कम से कम उसको ड्राई होने।
मैंने दूँगी।
पैक तैयार कर लिया है पहले से ही, क्योंकि मैंने इसे कल बता दिया था कि इसे कैसे बनाना है, तो आज मैंने इसे पहले से ही रेडी करके रख लिया था। तो अब मैं इसे अप्लाई कर लेती हूँ जल्दी से अपने फेस पे, और मैं आज इसे ड्राई होने दूँगी कम से कम 2 मिनट के लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रब करने की वजह से पूरा का पूरा फेस ना रेड हो जाता है। इस वजह से मैं आज ज़्यादा से ज़्यादा रब नहीं करूँगी। मुझे ऐसा लग रहा है कि आज मुझसे थोड़ी सी टर्मरिक ज़्यादा डल गई, बट कोई नहीं, टर्मरिक अच्छी रहती है स्किन के लिए।
तो मैंने इसे अच्छे से अप्लाई कर लिया है और मैं अब होने दूंगी इसे 2 मिनट के लिए ड्राई। ड्राई होने के बाद फिर हम करेंगे मसाज अपने फेस को। तो 2 मिनट बाद मिलते हैं। तो ये ड्राई हो गया है थोड़ा और मुझे थोड़ा बोलते नहीं बन रहा है क्योंकि ये खिंचा रहा है थोड़ा। तो अब मैं इसे मसाज करूँगी और आज भी मसाज एकदम धीरे धीरे करना है। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये जितना निकल सकता था उतना ये निकल चुका है रब करते करते। अब ये नहीं निकलने वाला, तो मैं अब फेस वॉश ही कर लेती हूँ क्योंकि अब ज़्यादा रब करूँगी तो फेस फिर रेड हो सकता है, इसीलिए फेस वॉश कर लिया है। और आज मेरा फेस रेड नहीं हुआ, कल मेरा फेस बहुत ज़्यादा रेड हो गया था क्योंकि मैंने रब ज़्यादा कर लिया था। आज मैंने ज़्यादा रब नहीं किया इसलिए फेस रेड नहीं हुआ है। और मुझे आज भी कोई भी रिज़ल्ट नहीं दिख रहा, कोई भी रिज़ल्ट नहीं दिख रहा क्योंकि मेरे अपर लिप्स में थोड़े से हेयर्स हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना ये ही रिमूव हो जाए अच्छे से, इसीलिए मैंने इस पर ही ज़्यादा फोकस किया, इस पर अच्छे से रब किया। बट फिर भी कोई भी अच्छा रिज़ल्ट मुझे नहीं मिला है। आज सेकेंड डे हो गया बट आज कोई रिज़ल्ट नहीं मिला। कल लास्ट डे है, कल देखते हैं कल कोई रिज़ल्ट मिलता है कि नहीं मिलता है। तब तक वीडियो में बने रहिए, देखते हैं नेक्स्ट डे।
तो आज
है डे 3 और आज लास्ट डे है facepack अप्लाई करने का, हेयर रिमूवर facepack. तो 2 दिन से तो मैं अप्लाई कर रही हूँ और कोई भी रिजल्ट नहीं दिखा है क्योंकि मेरे अपर लिप्स में ही हेयर्स है और मैं उसी पे फोकस कर रही हूँ, उसी पे मसाज कर रही हूँ, बट अभी तक कोई भी रिजल्ट नहीं दिखा है। तो आज लास्ट डे है, पता नहीं आज रिजल्ट दिखेगा कि नहीं दिखेगा, तो ट्राई कर लेते हैं जल्दी से। और आज मैंने अपना फेस वॉश भी कर लिया, facepack भी रेडी कर लिया है, तो जल्दी से लगा लेते हैं।
और है।
और आज भी मैं इसे थोड़ा देर ड्राई होने दूंगी, 2 मिनट तक इसे ड्राई होने दूंगी, उसके बाद मैं इसको रब करना स्टार्ट करूँगी। तो जल्दी से अप्लाई कर लेते हैं इसको। तो आज भी मैंने अच्छे से facepack अप्लाई कर लिया है और मैं अभी थोड़ा देर इसे ड्राई होने दूंगी, उसके बाद फिर स्टार्ट करेंगे इसे मसाज करना। तो तब तक थोड़ा देर ड्राई होने देते हैं इसको।
तो ये ड्राई हो गया है और अब करेंगे मसाज।
तो ये जितना रब होके निकल सकता था उतना निकल गया है, तो फेस वॉश कर लेना चाहिए। अब और रब नहीं कर सकती, फिर फेस रेड हो जाएगा। तो मैं अब फेस वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद देखते हैं आज कुछ हेयर रिमूव हुए हैं कि नहीं। तो मैंने फेस वॉश कर लिया है और आज भी मुझे कोई भी रिज़ल्ट नहीं दिखा, कोई भी रिज़ल्ट नहीं आया इसका। उल्टा ये पेनफुल बहुत है, अगर आप बहुत ज़ोर ज़ोर से रब कर रहे हैं अपना फेस तो आपको पेन भी हो सकता है, इसलिए प्लीज़ ध्यान रखें कि आप इसे ज़्यादा रब ना करें क्योंकि आपका फेस है, आप ध्यान रखें। मैंने जब फर्स्ट डे जब मैंने ज़्यादा रब कर लिया था तो मेरा फेस भी रेड हो गया था।
तो मैंने सेकेंड डे और थर्ड डे थोड़ा ध्यान दिया कि मुझे ज़्यादा रब नहीं करना चाहिए, तो मैंने रब नहीं किया, इसलिए रेड नहीं हुआ था फेस। तो आप भी ध्यान रखें कि फेस रब आप इस facepack को बिल्कुल भी यूज़ ना करें, हेयर रिमूवर facepack को, क्योंकि ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करने वाला आपके फेस पे, उल्टा पेनफुल है ये।
तो ना करें,
तो मैं इतना ही कहूँगी कि मत यूज़ कीजिएगा। मैंने इसे ट्राई कर लिया, अच्छे से ट्राई कर लिया, बट कोई भी रिज़ल्ट नहीं मिला मुझे, क्योंकि मैंने अपर लिप्स में ही अपना ज़्यादा फोकस किया। मैंने रब भी वहीं पर किया अच्छे से कि शायद कुछ कुछ रिज़ल्ट दिख जाए, बट कोई भी रिज़ल्ट नहीं आए। तो आप भी यूज़ ना, लेकिन अगर आप इसे सिर्फ और सिर्फ एक facepack की तरह अप्लाई करेंगे अपने फेस पे, तो ये बहुत अच्छी facepack है आपके फेस के लिए, बहुत अच्छा रहेगा आपके फेस के लिए, क्योंकि बेसन बहुत अच्छा रहता है आपके फेस के लिए, आपको पता है ग्लोइंग बनाता है आपके फेस को।
करें है
अगर आप यूज़ करते हैं बेसन, कच्चा दूध, रॉ मिल्क, तो आपको पता है इसके कितने सारे बेनिफिट है हमारे स्किन पे। टर्मरिक के भी आपको पता है, टर्मरिक हमारे फेस को लाइटन करने में हेल्प करता है। तो आप ऐसे इसे facepack की तरह से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हेयर रिमूवर के तरह बिल्कुल यूज़ मत कीजिएगा, ये पेनफुल हो सकता है। तो मैंने आपसे अपना ऑनेस्ट रिव्यू शेयर किया, मैंने 3 डेज इसे यूज़ किया, मुझे कोई भी अच्छा रिजल्ट नहीं मिला।
तो आप मिला
इसे ऐसे यूज़ ना करें हेयर रिमूवर की तरह, आप इसे facepack की तरह यूज़ कीजिए, आपको अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे।
तो ये आपके फेस।
रहा मेरा honest review and I hope ये आप सबके लिए हेल्पफुल रही हो, और हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये Challengevideo कैसा लगा। अगर आप ऐसी ही Challengevideo देखना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को बहुत सारा प्यार कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। और प्लीज़ ऐसे कोई भी facepack को तुरंत अपने फेस पे यूज़ मत किया कीजिए। कोई भी facepack आपको सूट कर जाए ऐसा नहीं होता है, सबके फेस अलग होते हैं, सबके स्किन टाइप अलग होते हैं, तो आप इस चीज़ का ध्यान होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही हो।
तो आई रखे।
Thank you for watching this video, bye.